हेलो व्रिवन हवा यू वाल कैसो सारे के सारे बढ़िया हो शंदर हो तो गाइज आप लोगों की जानकरी के लिए मैं बता दू की एक कमाइन बैज हम लेके आए जिसमें मैच आपको अभिने सर बढ़ाने वाले और इंगिश में आप लोगों को बढ़ाने वाले हो और मेरा जो कोर्स अब अब अच्छो मैंने स्पेसिफिकली आप लोगों के अलग-अलग पार्ट्स पर काम करने के इसाब से बनाया ना तो मैं जो इस कोर्स में यह जो कोर्स में लेके आया हूं मेरा इसके पहले फेज में मैं आपको पांच important topics grammar के cover कराऊंगा वो कौन-कौन से topics है मैं बता दू आप लोगों को मैं आपको verb पढ़ाऊंगा, non-finite verb पढ़ाऊंगा, preposition पढ़ाऊंगा, voice पढ़ाऊंगा और narration पढ़ाऊंगा करण यह है आप लोगों को पता है बच्चो की voice और narration से almost 40-45 questions आते हैं तो यह बहुत important हो जाते हैं और बहुत ही depth में हमें voice और narration के concepts आने चाहिए हैं जैसे की quasi-passive क्या होता है जैसे की हम बोलने में तो उसको quasi-passive बोलते हैं लेकिन quasi-passive का concept एक बहुत important concept होता है वो आप लो लोगों को confuse करते हैं जिनमें दिक्कत होती है तो पांस topic तो हम आप लोगों को detail में पढ़ाऊंगा इसके लबा जो basic topic है जैसे की noun pronoun मिरको नहीं लगता कि अगर आप tier 2 के तैयारी कर रहे हो तो आपको यह वापस से पढ़ने की जुरत है noun हो गया pronoun हो गया adjective हो गया adverb हो गया in इसके लावा preposition हो गया preposition इसलिए important बच्चो क्योंकि close test ले लो filler ले लो और error improvement के question ले लो words followed by preposition के बहुत सारे questions आते हैं और मुझे आप लोगों को अच्छे कासे 200-200 questions जो है वो words followed by preposition के practice करानी है तो अगर एक अच्छे level की जिसे आप लोग fix preposition बोलते हो तो practice के point of view से preposition मेंने लिया है क्योंकि वह वाला part जो बच्चों का कमजोर है जाता है और इसके लावा voice or narration लिया तो यह past topic मेंने लिया non finite verbs सी बच्चों को आती नहीं है जिरन infinitive में बड़े confused रहते हैं वह past topic लेंगे और उनके practice करेंगे तो सवाल यह उठता है close text को number sentence को और passages को आना यह मेरा पहला course है CGL means को लेकर के मतलब पहले से मेरा मतलब यह कि मतलब यह पहला part है मेरे course का इसके बाद में मैं जो course लेके आओंगा वो full-flaged practice course लेके आओंगा एक मेने बाद में अभी फिलाल एक मेने हम इस पर focus करेंगे और क्योंकि grammar का roll बच्चों 200 में से मैं आप लोगों को बता दूँ 95, 100 number के आसपास question आता है even spelling को अगर मैं माल लेता हूँ, add कर लेता हूँ तो 100 number के question grammar के आता है और मैं बता हूँ आपको की 75 question जो है वो आपके close test, jumbled sentence और reading skills से आता है ना तो 175 number के question जो है वो आपके grammar और reading skills में से आता है ना 20 number के jumble sentence आएंगे, 20 question, 25 question के close test के आएंगे और 30 question passages के आएंगे तो it becomes very important कि हम grammar और reading skills के section पे reading skills पे तो हम काफी लंबे समय से काम करते है तो वो improvement आता है लेकिन अब हम practice कर सकता है ना तो we can focus on practice, practicing 20 questions of jumble sentence every day, practicing close test every day, alternate days पे एक दिन आप jumble sentence करो, एक दिन close test करो, एक दिन आप passages कर तो आपका बहुत improvement आएगा ना, तो इस तरीके से मेरी strategy है, इसके बाद में एक और course लेके आऊंगा, जिसमें topic wise कराऊंगा, miscellaneous अपको practice कराऊंगा, और previous year की में practice कराऊंगा, तो यह detailed plan है, इसके बारे में और हम बात चीत रहेंगे, match आपके अभीने से बढ़ा है, combined batch है, combo start हो रहा है, ठीक है, और यह complete course on quantity, aptitude in English for SSC seasonal means 2019, ठीक है, तो यह batch है, और लेना कैसे, आप इसका subscription, यह मेरी course की detail है, आप लोगों को बता दू, 27 मार्स से start हो रहा है, पहले verb पढ़ेंगे, फिर non-unfinite verb पे focus करेंगे, उसके बाद में proposition, voice, narration इन पे focus करेंगे, बीच-बीच में मैंने special session डालें, jumble sentence के, close test के and passages के, इसके अलावा मैं कुछ और आपकी demand पे और extra session ले लूँगा, jumble sentence, close test पे, passages पे, ठीक है, कैसे लेना है, an academy plus course मैं आप लोगों को बता देता हूं, ठीक है, कैसे लेना है, फटा-फट से एक बार मैं बता देता हूं, अगर किसी को यह नज सर, English, मैं लेने वाला हूं से 20 मार्स से आप लोगों को, 20 मार्स उनका बैस स्टार्ट हो गया, ठीक है, यह आपके complete details है, और यह मेरे course के schedule है, कौन-कौन सी class में कब-कब लेने वाला हूं, यह schedule हो गया, अभी-भी इसके उपर मैंने बात की थी, कैसे लेना है, यह भी हम 3 महिने का course लेना है, ठीक है, तो यह 12 महिने का है, लेकिन आपको choose करना है 3 months वाला, 3 months का आप चूज करें, जो कि आपको पढ़ेगा 3000 रुपे का, यह 3000 रुपीस का है, 3 months वाला, 3 months, 3000 रुपीस, और इस पे भी आपको discount पढ़ जाएगा, यह आपको 2700 रुपे का पढ़ जाएगा, तो फिर उसके बाद मैं credit debit card, net banking, UPI के तरो आप payment कर सकते हैं, इसके लावा अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं, और कोई सवाल पूछना चाहते हैं, तो आप Facebook, Insta और Telegram पे मुझसे पूछ सकते हैं, Englishers नाम से मेरा channel है, इसी नाम से मेरा group भी है, Facebook पे मेरा page और Insta पे मेरा page है, दोस्तों है, तो गाइस, मिलता हूँ आप से next session में, आज के लिए इतना ही, till then check care, all the very best.